Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin के विराट यानी Neil Bhatt हमेशा ही सोशल मीडिया पर ट्रोल होते रहते हैं, लेकिन हाल ही में उनकी जगह Aishwarya Sharma यानी शो की पत्रलेखा लोगों के निशाने पर आ गई हैं। दरअसल पत्रलेखा ने Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin में खुद को यशोदा मैया कहा, जो कि दर्शकों को जरा भी पसंद नहीं आया। इतना ही नहीं, उन्होंने पत्रलेखा और शो पर देवी देवताओं के अपमान का भी आरोप लगाया। Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin कि आज के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि पत्रलेखा को नागपुर मराठी महिला मंडल की सभा में बैठी महिलाएं ताना मारेगी कि वह कभी मां नहीं बन पाएगी और उसके पास जो बेटा है वो भी गोद लिया हुआ है। यह बात पत्रलेखा को पसंद नहीं आएगी और वह उन महिलाओं को जवाब देगी कि वह वीनू की यशोदा मैया हैं। पत्रलेखा उन महिलाओं से बताएगी कि वह अपने विनायक को सगे बेटे से भी बढ़कर प्यार करती हैं। एंटरटेनमेंट से भरपूर Ghum Hai Kisikey Pyaar है में में पत्रलेखा ने जिस तरह से खुद को विनायक की यशोदा मैया कहा, यह बात दर्शकों को जरा भी पसंद नहीं आई। एक यूजर ने पत्रलेखा की क्लास लगाते हुए लिखा, एक अपराधी जो भ्रूण चुरा ले, देवर के करीब जाने के लिए उस बच्चे का इस्तेमाल करे जो पैदा भी नहीं हुआ है, जिसकी मानसिक हालत ठीक न हो, वह खुद की तुलना यशोदा मैया से कर रही है, वह हमारे भगवान का अपमान है। वही दूसरे यूजर ने लिखा, ये बहुत ही बकवास था, यह माँ यशोदा और हम हिंदुओं का अपमान है, यह मैं बिल्कुल भी नहीं भूलूंगी। वही नैना नाम की एक यूजर ने लिखा, मेकर्स ने साफ कर दिया है कि विनायक एक अपराधी को अपनी माँ चुनेगा, एक अपराधी जो वीनू की यशोदा मैया होने का दावा कर रही है। हमारे भगवान और पौराणिक कथाओं का अपमान करना बंद करो। आपका इस स्टोरी पर क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए A B V entertainment.